सब्सक्राइब कीजिए इंफराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इंफराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि शाओमी ने अपना लेटेस्ट पावर बैंक लॉंच कर दिया है यह 30,000 mAh का पावर बैंक है जिसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है शाओमी ने अब तक का सबसे बड़ा पावर बैंक मार्केट में लॉंच कर दिया है शाओमी ने शाओमी ने शाइनीज मार्केट में 30,000 mAh का MI पावर बैंक 3 का क्युक चार्ज एडिशन लॉंच कर दिया है इस पावर बैंक के सबसे बड़ी खास्या दिये है कि यह दोनों तरब से फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है यानि यह पावर बैंक खुद भी फास्ट चार्ज होगा और डिवाइस को भी फास्ट चार्ज करेगा इस पावर बैंक में फिटनेस बेंड और ब्लूटूट डिवाइस जैसे डिवाइस को चार्ज करने के लिए स्पेशल मोड भी दिया गया है यह Powerbank एक साथ तीन डिवाइस को चार्ज कर सकता है इसकी body polycarbonate की है company का दावा है कि यह Powerbank anti-slip है MI Powerbank 3 Quick Charge edition का weight 657.9 gram है MI Powerbank की price 169 चीनी युवान यानि करीब 1,800 इंडियन रुपीज है इंडियन मार्केट में इसकी launching और price के बारे में कोई information नहीं आई है China में इसकी sale 18 June से start होगी Xiaomi का दावा है कि इस Powerbank से iPhone SE 2020 को 10 बार से जादा full charge किया जा सकता है इसके अलाबा MI 10 और Redmi के 30 Pro को कम से कम 4 बार charge किया जा सकता है यह Powerbank 18 Watt की fast charging को support करता है Xiaomi का यह भी दावा है कि यह Powerbank iPhone 11 को महज एक घंटा 45 मिनिट में full charge कर सकता है MI Powerbank 3 में दो USB Type-A port एक Macro USB port एक USB Type-C port दिया गया है इसमें से दो USB port A और Type-C port fast charging को support करते हैं वही Type-C port से ही Powerbank भी चार्ज होगा तो यह Powerbank सबसे बड़ा Powerbank Xiaomi ने लाँच कर दिया है फिलाल Chinese market में लाँच हुआ है इंडिया में कब तक launch होगा अभी इस बारे में कोई information नहीं आई है जैसे ही information आजाएगी हम आपको बता देंगे जब तक आप हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए फिलाल इस वीडियो में तना ही उम्मीद करते हैं आप कोई वीडियो समझ में आ गया होगा इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक्स